नमस्कार दोस्तों, नवरात्रि का पर्व माँ दुर्गा को समर्पित है। नवरात्रि बहुत ही समीप आ रही है, तो आज के इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि हमें नवरात्रि में कौन से ऐसे काम हैं जो भूल करके भी नहीं करने चाहिए और हमें नवरात्रि में कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका विशेष रूप से ख्याल रखना चाहिए। साथ ही आज हम ये जानेंगे कि अगर हम नवरात्रों का व्रत कर रहे हैं और हम किसी कारण से नौ दिन का व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो हमें कितने दिनों का व्रत करना चाहिए। आज इस वीडियो में हम ये खास बात को जानेंगे, तो आप मेरे वीडियो को लास्ट तक सुनिएगा जरूर। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की जानकारी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नवरात्रि पर माँ दुर्गा को समर्पित है। नवरात्रि में माँ दुर्गा की विधि विधान के साथ पूजा की जाती है और जीवन में सुख समृद्धि और शांति की प्रार्थना की जाती है। माँ प्रसन्न होकर अपने भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखती हैं। मगर नवरात्रि पर नौ दिनों का व्रत रखते समय कुछ नियमों का पालन भी करना होता है। हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों के लिए नवरात्रि के ये पावन पर्व बेहद ही महत्वपूर्ण होता है। मानता है कि इस समय माँ धरती पर विचरण करती हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती हैं। इन नौ दिनों तक माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए लोग उपवास, पूजन आदि करते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों के कुछ नियम होते हैं जिनका हमें पालन अवश्य करना चाहिए। नवरात्रि में कुछ कार्यों को करने की मनाही भी होती है। मान्यता है कि यदि आप ये कार्य करते हैं तो माँ दुर्गा रुष्ट हो जाती हैं। तो चलिए जानते हैं कि नवरात्रि में कौन से कार्य हमें नहीं करने चाहिए। तो पहला, नवरात्रि में अगर आपने अपने घर में अखंड ज्योति जला रखी है तो आपको अपना घर कभी भी खाली नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आपको किसी ज़रूरी काम से घर से बाहर जाना पड़े तो आप किसी रिश्तेदार या खास परिचित को घर में रहने के लिए बोल सकते हैं। दूसरा, नवरात्रि के दिनों में नाखून, बाल या दाढ़ी कटवाना वर्जित माना जाता है। तो आप या तो नवरात्रों के शुरू होने से पहले या फिर नवरात्रों के बाद ही इन कार्यों को करिए। हालांकि इन दिनों में छोटे बच्चों के मुंडन कराए जाते हैं, उन्हें शुभ माना जाता है। यदि आप नौ दिनों के व्रत रखते हैं और आपके घर में माता की चौकी है तो आपको इस समय दिन में नहीं सोना चाहिए और हो सके तो रात में भी आपको ज़मीन में ही बिस्तर लगाकर शयन करना चाहिए। तीसरा, कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना जाता है। देवी पुराण में भी उल्लेख है कि माँ भगवती उन्हीं के घर पूजा स्वीकार करती है जो नारी का पूर्ण सम्मान करते हैं, जो कन्याओं का दिल नहीं दुखाते हैं। चौथा, देवी माँ की पूजा शांत, श्रद्धा और प्रेम के साथ करनी चाहिए। नवरात्रि के दिनों में घर में क्लेश, द्वेष या किसी का भी अपमान नहीं होना चाहिए और घर में अशांति तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
पांचवा, नवरात्रि के दिन बेहद ही पवित्र माने जाते हैं। इस समय घर में माता रानी की चौकी सजी होती है, इसलिए सात्विकता बनाए रखना बहुत ही जरूरी होता है। नवरात्रि में भोजन में लहसुन, प्याज आदि का उपयोग नहीं करना चाहिए और किसी भी प्रकार के तामसिक या नशीली चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। आपको अपने आहार, व्यवहार और विचारों में शुद्धता रखनी चाहिए। यदि अगर आप हो सके तो आप कभी भी किसी के लिए भी अपने मन में दुर्विचार ना आने दें, ताकि आपको नवरात्रि का व्रत का पूरा फल मिल सके। छठवां, नवरात्रि के दिनों में तन की शुद्धता के साथ मन की शुद्धता होना भी बहुत ही आवश्यक है। इन नौ दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। साथ ही अपने मन में किसी भी प्रकार के नकारात्मक विचार नहीं लाने चाहिए और ना ही किसी को अपशब्द कहना चाहिए। किसी भी विवाद की स्थिति से बचकर ही रहना चाहिए। इन दिनों पर क्रोध नहीं करना चाहिए और अपने चित्त को शांत रखकर माता रानी का ध्यान करना चाहिए और उनका भजन करना चाहिए। सातवां, इन दिनों किसी को बेवजह परेशान नहीं करना चाहिए। खास करके मूक और बेबस पशु पक्षियों को परेशान नहीं करना चाहिए। इनके लिए दाना पानी की भी व्यवस्था करनी चाहिए। और आपको ये भी पता होगा कि माँ दुर्गा का जो वाहन है वो भी पशु है। नवरात्रि के दिन आपको विशेष करके इस बार का भी ध्यान रखना चाहिए कि बार बार आपको खाना नहीं खाना चाहिए। हो सके तो आपको पूरे दिन व्रत रहकर एक टाइम का ही खाना खाइए और माता का भजन पाठ करिए। तो चलिए जानते हैं कि नवरात्रि के दिनों में हमें किन चीज़ों का खास ख्याल रखना चाहिए। तो पहला, माता दुर्गा पर कभी भी तुलसी पत्र नहीं चढ़ाने चाहिए। दूसरा, अगर आप अपने घर में कलश की स्थापना करते हैं तो आपको पूरी तरीके से पवित्र स्थान में ही कलश की स्थापना करना चाहिए। तीसरा, माता की प्रतिमा या तस्वीर जिसमें कि शेर आक्रामक मुद्रा में हो वो घर में नहीं लानी चाहिए। चौथा, अगर आप अपने घर में अखंड ज्योति जलाएं तो घर को कभी भी छोड़कर नहीं जाना चाहिए, कोई ना कोई घर में मौजूद जरूर होना चाहिए। पांचवा, जूट और ऊन के बने आसन पर ही बैठ करके पूजा करनी चाहिए। छठवां, ज्योति प्रतिमा के बाईं ओर और जो जवारे बोए जाते हैं वो प्रतिमा के दाईं ओर ही बोना चाहिए। और सबसे खास बात, यदि आप अपने घर में माता रानी की चौकी रख रहे हैं, माता रानी को बैठा रहे हैं, तो आपको इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि जो घर का वातावरण है वो बहुत ही अनुकूल होना चाहिए और वो भक्तिमय होना चाहिए। तो चलिए अब हम जानते हैं कि हमें अगर नवरात्रों में नौ दिन के व्रत नहीं रख पा रहे हैं किसी कारण से, तो हमें कितने दिन के व्रत रखने चाहिए। तो देवी पुराण में भी ये लिखा हुआ है कि अगर आप नौ दिन की पूजा नहीं कर पा रहे हैं, व्रत नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको तीन दिन के या पाँच दिन के व्रत करने चाहिए। या अगर आपसे बिल्कुल नहीं हो रहा तो आप एक दिन का व्रत कर सकते हैं, लेकिन व्रत कभी भी जोड़े में नहीं करने चाहिए। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। जय माता रानी की।